यह इमली की पत्ती है, इसको तोवे पहलगा से गरम करके, फिर जहां पर मोज यह इतना हो वहां लगा जा सकता है कर दो भाना है हिंए इमिली का 겁니다 का दाजापता हैैं और तब्लिप करने बाद थोड़ा-स करण इसका बदल जाता है कि ये दिधान रखिए ज्यादा करर ना बदलने पाए ज्यादा गरम करने पर यह काड़ा हो जाएगा और तूट जाएगा और इसके और सद्धिये गुन खत्म हो सकते हैं इसलिए बहुत हलका सा गरम करके जहां पर चोट लगी हो यह मोच आई हो इसको बाना दे सकता है कुछ दिन प्रियोक कर सकते हैं यह एमिली का पत्ता मोच और मसल्स के हिस्ट्रेस में बहुत प्रभावकारी है मैंने खुद प्रियोक किया इसलिए आप तो किस बात को पहुंचा रहा हूं कि बहुत जगर पर जहां पर खेल के समय यह मोच आने से जोग आपरेशन इसला देते हैं एक बार आपरेशन कराने के पहले इसको जरूर प्रियोक कर लें इसको रात भर बांग कर रखना है और सुबह खोल कर हटा सकते हैं एक दो दिन के प्रियोक में दर से बहुत रहत मिल जाती है कि इमली के पत्ते को फिर से बार दिखाते हैं कि तब ही पर गरम कर लें थोड़ा से हाल रुका से कि गरम करने के बाद से जोट या मोच वाले अस्थान पर लगा दें और रात बर बंदा रहने दें झाल